चलिए तेरा देखते हैं यहाँ पर उसी तरह से एक बटा दो से भाग हुआ और दो से यहाँ पर गोना करते हैं तू साइन फाइफ एक्स ठीक है और इंटू में है आपका कॉस्ट एक्स चलिए आप फॉर्मुला यहाँ पर लगाएंगे इसका तो अब यह पिछले कोसर में भी देखें थे ना हाँ तू साइन एक कॉस बी का साइन ए पलस बी और पलस साइन ए माइनुस बी चाई तो हो जागा का एक्स ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर देखो क्या है जागा इसको फर्मुला लगा देते हैं क्या जागा साइन ए पलस बी यारी कि 6 पाचे का रहा है और पलस साइन ए माइनस बीट तो पाचेक्स में से 6 गटा दाना है यहां पर माइनस एक्स आ जाए गया है 1 बाइ 2 इंट्रिगेशन ओफ एक्स अंदर देखो क्या होगा साइन 11 एक्स माइनस साइन एक्स दीटदध अब इंट्टू करो इसमें अब उसके बाद निकालेगा 1 बाइ 2 X साइन 11 एक्स माइनस X साइन X डीच अब चलिए इसका इंट्रिगेशन हम लोग यहां पर करते हैं दो फंक्षान है कि अलग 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 प्रोडक्ट में इनको अलग अलग हम लोग यहां पर सिरी इसके बाद लगा मेंगे मिदिल ब्रेकल में एक्स साइन एक्स का इंट्रिगेशन माइनस इंट्रिगेशन का सिम्बल देकि राई डेरीवेटी भूगा किसका एक्सका एकस कही त्रिखेसंग्द साइन की इंट्रिगेशन डी एक्स यह मिडिल बेकेट बंद कर देंगे फिर यहां बड़ा वाला भी ब्रेकेट बंद करेंगे पूरे के साथ वन बाइटू मुल्टिप्लाइए में है वन बाइटू यहां पर देखो क्या जाए यह साइन का कॉस होगा माइनस का और 11 एक्स का 11 माइनस इंट्रिगेशन यह तो वन हो जाएगा इसके बारे में बात करते हैं तो माइनस का कॉस हो गा तो प्लस कॉस हो गया थी कैस प्लस माइनस हो गया कॉस 11x बटा में 11 घ। minus, यह bracket हटाते हैं, तो x, sin का minus cos होगा, तो यहाँ पर plus हा जागा न, पहले लिख दो, minus cos, ठीक है, sin का minus cos, फिर minus है, और यह minus होगा, यहाँ plus करदू न, bracket हटेगा तो, यहाँ पर देखो, इसका तो 1 हो गया, sin का minus cos, d x चलिए अगले step में देखे हैं 1 by 2 minus का x cos 11 x बटा 11 plus cos का यहाँ sin आ जाएगा और 11 x का 11 अजएक 11 नीचे भी है तो एक से किस हो जाएगा minus minus plus x cos x यह दो को यह minus का यह plus minus 5 हो जाएगा और cos का होता है sin sin x plus c यह आपका answer होता है समझ गया